हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका हमारे चैनल मुफ्त शिक्षा पर। तो आज हम जानेंगे 26 अगस्त के करंट अफेयर्स। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय तटरक्षक बल ने किस देश के तटरक्षक बल के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो उत्तर है हमारा फिलीपींस। क्या उत्तर? फिलीपींस। तटरक्षक या तटरक्षक बल एक नौसेना के समान सैन्य या अर्धसैन्य संगठन होता है, परंतु इसका मुख्य कर्तव्य आतंकवाद और अपराध से एक देश के समुद्री क्षेत्रों की रक्षा करना है। इसके अतिरिक्त यह खतरे में पड़े पोतों और नौकाओं को बचाने का कार्य भी करते हैं। भारत का बल भारतीय तटरक्षक कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसको नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के नए अध्यक्ष बनाया गया है? उत्तर है प्रकाश श्रीवास्तव। राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण अधिनियम 2010 द्वारा भारत में एक राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण की स्थापना की गई है। यह एक विशेष पर्यावरण अदालत है जो पर्यावरण संरक्षण और वनों का संरक्षण से संबंधित मामलों की सुनवाई करता है। एनजीटी का उद्देश्य पर्यावरण के मामलों को द्रुत गति से निपटाना तथा उच्च न्यायालयों के मुकदमों के भार को कम करने में मदद करना है। यह एक विशिष्ट निकाय है जो पर्यावरण संबंधी विवादों एवं बहु अनुशासनिक मामलों को सुविज्ञता से संचालित करने के लिए सभी आवश्यक तत्वों से सुसज्जित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा, किसे स्मार्ट ई मोबिलिटी के नए अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? उत्तर है Manoj Kohli. Smart mobility wireless संचार के माध्यम से परिवहन के सभी तरीकों को एकीकृत करती है और परिवहन को सुरक्षित और अधिक कौशल बनाने के लिए वास्तविक समय डेटा विश्लेषण और मशीन लर्निंग लागू करती है। स्मार्ट मोबिलिटी का मुख्य उद्देश्य यातायात की भीड़ और वायु और ध्वनि प्रदूषण को कम करना, सुरक्षा बढ़ाना, स्थानांतरण गति में सुधार करना और परिवहन के विभिन्न तरीकों के बीच स्थानांतरण।
लागत को कम करना है। उत्तर जैसे कि हम पहले जान चुके हैं, मनोज कोहली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने all in one IRIS mobile app launch की है? ये यस बैंक द्वारा लॉन्च किया गया all in one IRIS mobile app क्या है? All in one IRIS mobile app Yes Bank द्वारा ग्राहकों को उनके मोबाइलों, उपकरणों के माध्यम से बैंकिंग सेवाओं की एक विस्तृत श्रृंखला प्रदान करने के लिए पेश किया गया एक विजिट व्यापक डिजिटल प्लेटफॉर्म है। उत्तर है यस बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सा देश चांद के साउथ पोल पर पहुंचने वाला पहला देश बन गया है? उत्तर है भारत। नेक्स्ट है, किसको थाईलैंड के लिए नए प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया? श्रेथा थावसिनी। श्रेथा थावसिनी को हाल ही में थाईलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है, जो देश के राजनीतिक परिचय में एक महत्वपूर्ण विकास है। इस नियुक्ति के विशेष रूप से विभिन्न सरकारी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले उम्मीदवारों का ध्यान आकर्षित करना है, जिनमें शिक्षण, पुलिसिंग, बैंकिंग, रेलवे, रक्षा और पीएससीएस से आईएएस जैसी सिविल सेवाओं के पद शामिल हैं। तो उत्तर हमारा है श्वेता थाविशिनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन अभिनेत्री एमी अवार्ड्स 2023 में जूरी सदस्य बनी है? राधिका मदान, दिल्ली की रहने वाली मदन के कलर्स टीवी पर डेली सोप ओपेरा टीवी श्रृंखला में मेरी आशिकी तुमसे ही है में अभियान की शुरुआत करके अपने करियर की शुरुआत की। उन्होंने शक्ति अरोड़ा के साथ मुख्य महिला ईशानी बाघेला की भूमिका निभाई, जिससे उन्हें भारी लोकप्रियता लोकप्रियता मिली। तो उत्तर है राधिका मदन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 23 अगस्त को दास व्यापार की स्मृति के लिए कौन सा दिवस मनाया गया? उत्तर है अंतर्राष्ट्रीय दिवस। दस व्या, दास व्यापार, इस व्यापार में कई सारे लोग जो गरीब परिवार से जुड़े होते हैं उन्हें खरीद लिया जाता है बड़े व्यापारी द्वारा और फिर उनको बड़े-बड़े खरीदारों या फैक्ट्री वालों को महंगी रकम में बेच दिया जाता है। यह एक क्रूएल प्रथा थी जिस पर अब कई देशों में पाबंदी लगा दी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा, विश्व जल सप्ताह कब से कब तक आयोजित किया गया? 20 से 24 अगस्त तक, उत्तर है इसका। नेक्स्ट को नेक्स्ट क्वेश्चन जानने से पहले जानेंगे विश्व जल सप्ताह होता क्या है। 20 से 24 अगस्त 2023 तक चलने वाला विश्व जल सप्ताह स्टॉकहोम अंतर्राष्ट्रीय जल संस्थान द्वारा आयोजित वार्षिक वैश्विक जल मंच है। इस वर्ष की theme seeds of change innovative solution for a water wise world है। यह वर्तमान जल चुनौतियों से निपटने में नवाचार है के महत्व पर यह वर्तमान जल चुनौतियों से निपटने में नवाचार के महत्व पर प्रकाश डालती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा, भारत ने किस देश के साथ सीमा शुल्क के चौदहवें संयुक्त समूह की बैठक आयोजित की है? तो उत्तर है बांग्लादेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टार्टअप इकोसिस्टम वैश्विक सूची हाल ही में जारी में कौन शीर्ष पर रहा? Silicon Valley. भारत में स्टार्टअप पारिस्थितिकी तंत्र का मुख्य उद्देश्य आय के बराबर पुनर्वितरण को प्रोत्साहित करना है। भारत में स्टार्टअप इकोसिस्टम ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में लघु उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में EUI द्वारा जारी ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स में कौन शीर्ष पर रहा है? तो उत्तर है Vienna. The Economics Intelligence Unit ने ग्लोबल लिवेबिलिटी इंडेक्स पर अपना रिपोर्ट जारी की। इसमें ऑस्ट्रेलिया की राजधानी वियना ने वर्ष 2023 में रहने योग्य उत्तम शहरों की सूची में शीर्ष स्थान प्राप्त किया है। तो उत्तर है वियना। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा, हाल ही में गिफ्ट सिटी लिमिटेड के चेयरमैन के रूप में नामित किसे किया गया है? उत्तर है हसमुख अधिया। गिफ्ट सिटी से आने वाले वर्षों में रोजगार के कई अवसर पैदा होने की उम्मीद है। ये शहर पहले से ही टीसीएस, बैंक ऑफ बड़ौदा और आईसीआईसीआई बैंक सहित कई प्रमुख कंपनियों पर कई प्रमुख कंपनियों का घर है और भविष्य में और अधिक व्यवसायों को आकर्षित करने की उम्मीद है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के पहले स्किन बैंक का उद्घाटन कहाँ हुआ है?
तो उत्तर है नई दिल्ली में स्किन बैंक। वर्तमान के देश में 16 स्किन बैंक हैं जहां किसी व्यक्ति की त्वचा मृत्यु के छः घंटे के भीतर दान की जा सकती है। हाल ही में दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में उत्तर भारत के पहले स्किन बैंक का उद्घाटन किया गया। स्किन बैंक के बारे में, स्किन बैंक एक ऐसी जगह है जहां मृत त्वचा को इष्टतम परिस्थितियों में संसाधित और संरक्षित किया जाता है, जहां से इसका उपयोग जले हुए पीड़ितों को लाभ के लिए किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार द्वारा अभी हाल ही में विट्ठल रुक्मणी वारकरी बीमा छात्र योजना शुरू की है? तो उत्तर है हमारा महाराष्ट्र। इस योजना के तहत पहले केवल दस हजार रुपये मिलते थे, जिसे अप्रैल 2017 में बढ़ाकर एक लाख रुपए कर दी है। दुर्घटना में मृत्यु या पूरी तरह अपंगता होने पर एक लाख रुपए मिलते हैं। पचास प्रतिशत अपंगता पर पचास हजार व मेडिकल क्लेम पर पचास हजार रुपए दिए जाते हैं। तो आज के करंट अफेयर्स हमारे यही कंप्लीट होते हैं। यदि वीडियो से रिलेटेड आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में अपना सजेशन ज़रूर दें और साथ ही हमारी वेबसाइट www.muft.shiksha पर जाके किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं। धन्यवाद।